अगर आप Telegram एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं, Telegram पे आपका अकाउंट है, तो यहाँ पे Telegram ने एक बहुत ही अच्छा फीचर निकाला है। इस फीचर में आप अपने व्हाट्सएप के किसी भी कॉन्टैक्ट की चैट को जो है वो एक्सपोर्ट करके इंपोर्ट कर सकते हैं अपने Telegram अकाउंट के अपने फ्रेंड्स की चैट में। तो सिंपल आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, सिंपल प्रोसेस है, कैसे आपको करना है तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले इस वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, साथ में चैनल को भी SUBSCRIBE कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आगे भी आपको इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलते रहें। तो चलिए यहाँ पे बात करते हैं किस तरीके से जो है आप व्हाट्सएप से किसी भी अपने फ्रेंड की चैट को एक्सपोर्ट करके इंपोर्ट कर सकते हैं अपने Telegram की चैट्स में। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, सिंपल अपने व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे अपने उस फ्रेंड की चैट को ओपन कर लेना है जिसकी भी चैट को आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे अजय वाले चैट को ओपन कर लेते हैं। Then उसके बाद जो है आपको यहाँ पे इस तरीके का ऑप्शंस मिल जाएंगे, जो है आपका नाम, वीडियो कॉल, ऑडियो कॉल और यहाँ पे थ्री डॉट्स का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको सिंपल यहाँ पे थ्री डॉट्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे नीचे आना है, नीचे आपको यहाँ पे मोर का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपल आपको इस पर क्लिक कर देना है। Then export chat के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एक्सपोर्ट चैट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आएगा without media and include media. अगर आप यहाँ पे विदाउट मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो जो भी आपने अपने फ्रेंड्स के साथ फ़ोटोज़ वीडियो शेयर किए होंगे वो यहाँ पे एक्सपोर्ट नहीं होंगे। तो अगर आप यहाँ पे इंक्लूड मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो जो भी आपने चैट्स की होंगी, जो भी आपने मैसेज किए होंगे, फ़ोटोज़ वीडियो, सारा जो डाटा है वो एक्सपोर्ट हो जाएगा। तो हम जो है यहाँ पे सिंपल विदाउट मीडिया करने वाले हैं, तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने नीचे ऑप्शंस आ जाएंगे और यहाँ पे आपको Telegram वाली एप्लीकेशन का भी ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं Telegram, हम यहाँ पे सिंपली इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने आपके कॉन्टैक्ट्स आ जाएंगे। आप यहाँ पे ऊपर से सर्च भी कर सकते हैं। Then उसके बाद जो है आपने अपने जिस भी फ्रेंड की चैट को एक्सपोर्ट किया होगा उसे इंपोर्ट करने के लिए आपको अपने उस फ्रेंड का नेम सर्च कर लेना है। आपको यहाँ पे भी उसी नेम से अपने फ्रेंड का नेम सेव कर लेना है। तो then उसके बाद जो है इंपोर्ट करने के लिए सिंपल आपको उसे सेलेक्ट कर लेना है। Then उसके बाद जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं do you want to import messages from Ajay to the chat with Ajay. तो आपको यहाँ पे नीचे इंपोर्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपल आपको इंपोर्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इंपोर्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारी जो चैट है व्हाट्सएप की वो यहाँ पे इंपोर्ट हो चुकी है। सो गाइज मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ कि ये डिपेंड करता है कि आपकी चैट्स कितनी हैं। अगर आपकी चैट्स ज़्यादा है तो यहाँ पे आपको कुछ सेकंड्स ज़्यादा टाइम लग सकता है, अदरवाइज़ आपकी जो है कुछ ही सेकंड्स में यहाँ पे चैट जो है वो इंपोर्ट हो जाएगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारी चैट सक्सेसफुली इंपोर्ट हो चुकी है। हम सिंपल डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। सो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे लिंक्स, हमारी चैट्स सब कुछ यहाँ पे आ चुका है, लेकिन यहाँ पे जो भी हमारे फोटोज़ वीडियोज़ हैं वो यहाँ पे नहीं आए हैं क्योंकि हमने विदाउट मीडिया करा था। तो आप जो है यहाँ पे विदाउट मीडिया करना चाहते हैं या फिर इंक्लूड मीडिया, वो आप पहले ही सेलेक्ट कर सकते हैं। Then उसके बाद जो है व्हाट्सएप से अपनी चैट को एक्सपोर्ट करके इंपोर्ट कर सकते हैं Telegram में। सो गाइस, बहुत ही अच्छा फीचर निकाला है Telegram ने। अगर आपको भी अच्छा लगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.